दोस्तो नमस्कार, स्वागत है आपका Study for Civil Services में दोस्तो हम पढ़ने जा रहे हैं महासागरिये तरंग और धाराओं के बारे में यानि महासागर के अंदर किस प्रकार की तरंगे और किस तरह की धाराएं जन लेती हैं यह सब कुछ हम यहाँ देखेंगे इस से पहले भी हमने महासागरों के बारे में काफी कुछ जाना है जो हमारे विश्व में अलग-अलग तरह के महासागर है पैंथा लाजा के विभाजन से जिनका निर्माड हुआ है उन सभी के बारे में देखा उसके अंदर बनने वाले गर्तों और कटकों को भी समझा और उनके द्वारा किस तरह की स्थलाकृतियां और किस तरह की डिजाइने बनती हैं और उनके अंदर का तल कैसा है यह सब कुछ जानने का प्रयास किया यहाँ पर हम उनकी लहरों के बारे में अध्यान करेंगे इससे पहले कुछ जानकारी हमारे पेट कोर्सेस के बारे में आएए उसे भी देख लेते हैं दोस्तों हमारे पेट कोर्सेस अलग-अलग सिविल सेवा परिक्षाओं के लिए संचालित हो रहे हैं इसमें UPPSC, MPPSC और BPSC जैसी परिक्षाएं हैं, मतलब इनके द्वारा आयोजित की जाने वाली परिक्षाएं हैं। इसके अलावा UPSC की जो, मतलब संग लोग सेवा आयोग की जो सिविल सेवा परिक्षा हैं, उसके भी प्रारंबिक दौर के लिए इसे लांच कर दिया गया है, और यह चल रहे हैं, लोग इनसे जुड़े हुए हैं, अगर आप भी जुड़ कर लाब लेना चाहते हैं, तो नीचे दिये गए कालिंग नंबर्स पे संपर्क कर सकते हैं, फोन करके आप डीटेल हासिल कर सकते हैं, कि कैसे जुड़ना है, पूरी प्रक्रिया आपको समझा दी जाएगी, वहाँ आपको PDF भी मिलेगा और वीडियो भी मिलेंगे, इसके अलावा जो Free Study Material और वीडियो नोटिफिकेशन की बात है, उसके लिए हमारा टेलिग्राम चैनल चलता है, वह भी टेलिग्राम के माध्यम से ही संचालित हो रहा है, उसे आप अवश्य ही ज्वाइन करिए, वहाँ पर जो कुछ भी मिलेगा वह निशुल्क होगा, और सबसे अच्छी बात यह है कि वीडियो की सूचना आपको समय पर मिल जाएगी, जिसके लिए आपको यूट्यूब पर इंतजार करना पड़ता है, तो आईए, आगे चलते हैं, दोस्तों जो समुद्र का जल होता है, जो समुद्र के अंदर का पानी होता है, उसमें दोलनी ये गती होती है, यानि वो दोलन करते हैं, यहां आप देख सकते हैं, और इसमें जलीये कड उर्धवाधर रूप में संचलन करते हैं, यानि जो जल के कड होते हैं, पानी के पार्टिकिल्स होते हैं, वह उर्धवा धर चलते हैं यानि उपर की और उनकी गती होती है और तरंग का उपरी भाग श्रिंग या सिर्ष कहलाता है और निचला भाग गर्द कहलाता है मतलब लहरे जो है वो ऐसे ऐसे होती है आप देख रहे हैं तो जो उठा हुआ भाग है वो श्रिंग है और जो नीचे धसा हुआ भाग है वो गर्थ है श्रिंगों और गर्थों को हमने पीछे भी देखा है जब वलन वाला चेप्टर मतलब वलन वाली जो टॉपिक थी उसको हम पढ़ रहे थे उसमें हमने इसका अध्यान किया है यहाँ पर भी लहरों में ऐसे ही रिजाइन बनती है लहरे जो हैं वो ऐसे ही बनती है कहीं पर उची होती है कहीं पर नीची होती है और यहाँ पर प्रतेक तरंग जो प्रतेक सागरी ये तरंग है उसकी एक विशेश लंबाई होती है उचाई होती है उसका अपना वेग होता है और तरंग का आवर्द काल होता है यानि टाइम पीरियड भी उसका भिन्द भिन्द होता है और दो क्रमिक श्रिंगों यानि जो दो क्रमिक उभार हैं एक के बाद एक और गर्दों के मत्री इस्थित जो उर्ध्वाधर उचाई होती है उसे तरंग उच्चता या आयाम कहा जाता है इसका मतलब समझ रहे हैं यानि या तो दो श्रिंगों की उचाई हम ले ले श्रिंग का मतलब उभरी हुई डिजाइन या दो गर्दों की गहराई को ले ले हैं दो क्रमिक गर्द ले ले या फिर दो क्रमिक श्रिंग ले ले और इनकी जो पूरी चोड़ाई है उसको हम नाप लेते हैं तो ये तरंग उच्चता या तरंग आयाम कहलाती है इसे ही आयाम कहते हैं अब चलिए आगे चलते हैं इसके बाद दिया हुआ है कि सागरिये तरंगों की उत्पत्ति सामाने रूप से सागर के जलिये धरातल पर पवनों के घर्षण के कारण मानी जाती है यानि जो समुद्र की लहरे हैं उ उसकी उत्पत्ति कैसे होती है तो समुद्र की जो उपरी सत्व होती है उसके साथ हवा का घर्षण होता है यहां पर प्रिक्शनल फोर्स उत्पन्न होता है और इसके कारण लहरों की उत्पत्ति मानी जाती है तरंगों की उचाई पर जो तरंगों की उचाई होती है उस पर सागर के जलिय धरातल के विस्तार का भी इस पर असर पड़ता है, यानि जो समुद्र का जलिय धरातल है, उसका भी कितना विस्तार है, इस पर भी तरंगों की इस्थिती और उनकी गती निर्भर करती है, लेकिन हमने देखा कि जो सागरिय तरंगे हैं, इसमें पवनों का घर् अब यहाँ पर सागरिय जल की गहराई अगर जादा होगी यानि समुद्र का पानी जादा गहरा होगा तो उच्छे तरंगों का निर्माड होगा यानि तरंगे उची होगी लेकिन इनका जो वेग होगा वह अपेक्षाक्रित अधिक होगा स्वाभाविक है उचाई जादा होगी तो वेग बिजो है जादा हो जाएगा यहाँ पे और जब तरंगों की शरंखिला यानि जो तरंगों की सीरीज है वह तत्टवर्ती भागों में पहुँचती है तो यह देखा जाता है ऐसी स्तिती में यहाँ पर उथला जला जाता है आप देख रहे हैं जो मद्य भाग है आप तरंगों को इस तरह से देखें कि यह गहरे समुद्र से किनारी की और बढ़ रहेगी इस तरह से तो जहाँ पर गहरा समुद्र है वहाँ पर इनकी उचाई थोड़ी जादा होगी लेकिन जब यह किनारे पर पहुँचेगी तो आप जानते हैं जो किनारे होते हैं वो अप एक्षाक्रित कम गहराई वाले होते हैं मद्यमाग जादा गहरा होता है तो जब ये किनारे पर पहुँचेंगे तो वहां गहराई कम हो जाएगी और इसके कारण इनका जो वेग है वो भी कम हो जाएगा और इनकी जो तरंगे हैं वह दिर्ग वृत्ताकार बन जाएगी दिर्ग वृत्ताकार इसलिए बन जाएंगी क्योंकि अब उनके उत्थान में बाधा आ रही है वह उची नहीं बन पा रही है उनकी प्रगती में बाधा उत्पन्न होती है उची क्यों नहीं बन पा रही है क्योंकि उचाई लेने के लिए नीचे गहराई मिली नहीं रही है कोई भी तरंग सिर्फ उपर ही नहीं चलती ऐसा नहीं है कि आप उपर ही ऐसे ऐसे तरंगों को बना देंगे वह उपर बनेगी तो उतना ही उसका हिस्सा नीचे भी जाएगा इस तरीके से मतलब इतनी उपर गई तो इतना ही नीचे भी दबाव डालेगी फिर उपर जाएगी फिर नीचे जाएगी तो इसके लिए उसे जब जादा उचाही लेगी तो नीचे उतनी ही गहराई चाहिए होगी अगर गहरी जमीन नहीं मिली तो इतनी उची लहर नहीं बन पाएगी और यही कारण है कि जो समुद्र का किनारा होता है वहाँ पे लहरों के उचाई इतनी ज़्यादा नहीं रह जाती और जो मत्यभाग होता है वहाँ पे लहरे ज़्यादा उची होती है क्योंकि गहराई उन्हें बिलती है अब इसके बाद आगे देखते हैं मासागरिय धाराओं को एक निश्चित दिशा में यहाँ पर दिशा जो है वो निश्चित है यहाँ पर मासागरिय जल के प्रवाहित होने की जो गती है उसे धारा क्याते है मतलब मासागर का जल जो है वो एक निश्चित दिशा में प्रवाहित होता है इसकी अपनी ये फिक्स डाहिन होती है और यही जो उसकी गती है इसी को जल धारा क्याते है अब यहाँ पर जो बल कारे करता है वो है कौरियालिस बल कौरियालिस बल के प्रभाव से उत्तरी गोलार्द की धाराएं अपनी दाहिनी ओर यहां ध्यान से इसे देखेगा, यह तत्य महतुपूर्ण है कॉरिवालिस बल के प्रभाव से उत्तरी गोलार्द, यानि जो नौर्धन हेमिस्पीर है उसकी जो जल धाराएं होती है, वह अपनी दाहिनी ओर और दक्षणी गोलार्द, यानि जो साउधन हेमिस्पीर है उसकी धाराएं, मतलब यहां जल धाराओं की बात हो रही है वह अपनी बाई ओर प्रभाहित होती है उत्तरी गोलार्द में जो हैं वह दाहिनी ओर प्रभाहित होंगी और दक्षणी गोलार्द में बाई और प्रवाहित होगी माहसागरी ये जलध हाराों के संचरण की इस सामाने विवस्था का एक मात्र प्रसिध अपवाध है हिंद माहसागर के उत्तरी भाग में मतलब इसमें कहीं कहीं एकसेप्शन मिलता है ये एक मात्री ही है मात्र एक यहाँ पर अपवाद है और वो है इंडियन ओशियन में उत्तरी भाग में यहाँ पर जो जल्ध हराये हैं इनकी दिशा मानसूनी हवाओं की दिशा के परिवर्तन के साथ बदल जाती है यानि यहाँ पर मानसूनी हवाएं जो महासागर की जल्दाराये हैं उन पर असर डाल देती है और यही कारण है कि वह अपनी दिशा बदल लेती है otherwise इनकी दिशा जो है वही रहेगे मतलब एक fixed direction है और ऐसा क्यों होता है कि एकदम निश्चित है क्योंकि इन पर coriolis ball का प्रभाव होता है और coriolis ball जो है यह पृत्वी के घूर्डन से संबंदित है पृत्वी अपने अक्ष पर घूर्डन कर रही है जिसके परिणाम सरूप यहाँ पर इस बल का जन्म होता है और आप जानते हैं पृत्वी एक समान गती से और निरंतर अपने अक्ष पर घूम रही है अगर पृत्वी की गती में परिवर्टन हो जाए तो यह सागर की जो जलधाराये हैं यह अपना दिशा मतलब अपनी डारेक्शन को चेंज कर सकती है लेकिन ऐसा होने वाला है नहीं तो इनकी भी अपनी एक निश्चिक दिशा है सिर्फ इसमें अपवाद होती है यह हिंद माहसागर के उत्तरी भाग में पाई जाने वाली जलधारायें जो कि मानसुनी हवाओं के साथ ताल मेल बैठा लेती हैं और अपनी दिशा बदल देती है इसके बाद देख लीजे माहसागरी ये धाराओं का वर्गी करण इन्हें कैसे बाटा गया है तो धारा की दिशा धारा की जो माहसागरी धारा है उसकी बात हो रहे है उसको दिशा, गती और आकार के आधार पर यानि यहाँ पर तीन चीजों को ध्यान में रखा गया डिरेक्शन, उसकी मूवमेंट और उसकी जो साइज है उसके आधार पर इसे कई प्रकारों में बाटा जा सकता है यानि यहाँ पर तीन फैक्टर है उनको ध्यान में रखके इसे कई भागों में बाटा गया है कुछ भागों को हम यहां देखते हैं जैसे कि पहला है प्रवाह प्रवाह क्या होता है? किसी चीज का बहना स्वभाविक रूप से इसकार्थ यही है जब सागरिय सतर का जल जो समुद्र की सतर है वहां का जल पवन वेग से प्रेरित होकर हवा की रफतार से प्रेरित होकर आगे की ओर बढ़ता है अगरसर होता है यानि बढ़ता है तो उसे प्रवाह कहते हैं यानि हवा के सहारे ही आगे बढ़ता है हवा चली और उसके साथ ही पानी की रप्तार भी उसी दिशा में बढ़ जाती है, जिस दिशा में हवा बह रही है, और इसकी गती और सीमा निश्चित नहीं होती, निश्चित क्यों नहीं होती, क्योंकि हवा की मात्रा निश्चित हो जाए, तो इसकी भी सीमा निश्चित हो जाएगी, लेकिन हवा का ज रक्षणी अट्लांटिक प्रवाव इसके बाद हम दूसरे भाग को देखते हैं जो की है धारा इस्ट्रीम जब सागर का जल यानि समुद्र का जल एक निश्चित दिशा में और एक निश्चित सीमा यहां देखिए जो लिमिट है वो फिक्स है पीछे हमने देखा कि सीमा नि या निश्चित सीमा के अंतरगत निश्चित दिशा की ओर तीवर गती से अगरसर होता है यानि यहां पर दिशा भी निश्चित होती है और उसकी लिमिट भी निश्चित होती है और गती यहां पर तेज होती है पानी की रफ्तार काफी तेज होती है तो इस तरह की जो निश्चित थी और नहीं सीमा निश्चित थी यानि हवा जिदर बहा कर ले गई जल उधर ही बहा गया तो हवा अगर धीमी बढ़ गई तो जल के बहने की रफ्तार भी धीमी हो गई लेकिन धारा पर ऐसा कुछ भी नहीं होता यहां पर एक फिक्स लिमिट होती है और एक तो यहां देखिए जब सागर का अत्याधिक जल समुद्र का एक भारी मात्रा में जल धरातलिये नदियों के समान एक निश्चित दिशा में गतिशील होता है यानि जल की एक बड़ी मात्रा एक बड़े अमाउंट में वाटर धरातलिये नदियों के समान जो जमीन पर जाती है और इसकी भी दिशा निश्चित होती है गल्फ इस्ट्रीम इसका प्रमुख उदारन है गल्फ इस्ट्रीम के बारे में आपने सुन रखा होगा यह विशाल धारा का ही उदारन है अब यहां पर तापमान के आधार पर यानि टेमपरेचर को आधार बनाकर मासागरी धाराओं को दो भागों में बाटा जा सकता है इसके लिए जो आधार बनाया गया है वो है टेंपरेचर कौन-कौन सी धारा है आप जानते हैं एक तो गर्म है दूसरी ठंडी जल धारा है जो विश्वत रेखा से ध्रूओं की ओर चलेंगी वो गर्म होंगी और जो ध्रूओं से ध्रूओं की और प्रवाहित होने वाली धाराएं गर्म और ध्रूओं से विश्वत रेखा की और बहने वाली जल धाराएं ठंडी होती है इस तरह से आगे चलते हैं सागरी ये जल धाराओं की उत्पत्ति अब ये जल धाराएं बंती कैसे हैं क्यों बंती है उसके पीछ परिमन और गुरत्वा कर्शन यानि पृत्वी का अपने अक्षपे घूडन और उसकी जो ग्रैविटी है ये सागरिये जल्धाराओं को प्रभावित करती है। इसके अलावह महासागरिये कारक के तॉर पे अगर हम देखे थो तापमान भी प्रभावित प्रताई हिए। पीछे देखा कि हवा के सहारे प्रवाइत हो रही थी, तो वायू हो गई, इसके अलावा वायू इंडली इदाव होता है, यह भी असर डालता है, वर्षा की मात्रा भी इस पर असर डालती है, जो वेपराइजेशन होता है, वास्पी करण, वह भी इस पर प्रभाव डालता है और सूरे का ताप वह भी इसी से जुड़ा हुआ है यानि सूरे के ताप पर भी निर्भर करती है इसी तरह से धाराओं में परिवर्तन या सुधार लाने वाले कारकों को देख लीजिए तो तट की दिशा और आकार तथा मौसम में परिवर्तन इसके अलावा नितल की जो इस्थला कृतियां है यह सब धाराओं में परिवर्तन कर सकती है यानि उन्हें मोड और अपने हिसाफ से परिवर्तित कर सकती है या फिर सुधार सकती है तो इस तरह से चार प्रकार के कारकों को हमने देखा जिसमें की सबसे महत्वपूर भूमिका निभाते हैं दो कारक एक तो प्रिवी का परिवर्मण और गुरुत्वा कर्शन वाला हिस्सा और दूसरा महसागरी कारक बाहरी जितने भी कारक है उनका प्रभावा तो बढ़ता है लेकिन उतना व्यापक नहीं होता इस थाई नहीं होता इस थाई असर यहीं दोनों डालते हैं और उसमें भी सबसे ज़्यादा असर डालता है यह पहला वाला यानि प्रिवी का परिवर्मण और उसका गुरुत्वा गर्शन तो आईए इन्हें क्रमशा देख लेते हैं सबसे पहले प्रिवी की परिवर्मण गती दोस्तों हम जानते हैं कि प्रिवी अपने अक्ष पे अपने एक्सिस पर पश्चिम से पूर्व की और घूमती है यानि इसकी जो दिशा है वो वेस्ट टू इस्ट है और महासागरों का जल तरल होने के कारण ठोस प्रिथवी का साथ नहीं दे पाता कोई भी गीली चीज ठोस चीज के साथ कैसे चलेगा जैसे आप एक गिलास को ले लीजे और उसे पकड़कर जगजोरिये और उसके अंदर पानी भर लीजे तो पानी क्या होगा कुछ समय तक तो जेलेगा अंदर ही लहरे पैदा होंगी और उसके बाद वो बाहर छलकने लगेगा आपने अगर गिलास को जादा तेजी या तीवर गती से हिला दिया तेज रखतार से उसे जगजोर दिया तो अंदर का पानी बाहर आ जाएगा तो इस तरह से प्रिथवी के साथ भी होता है यहाँ पर गिलास क्या होती है ठोस होती है और पानी तरल होता है वही चीज हमारी प्रिथवी के साथ भी है यहाँ मासागरों का जल जो है वो तरल है यानि लिक्विड स्टेट में है और हमारी जो अर्थ है वो solid है तो इस तरह से यहां पर इनका ताल मेल नहीं बैठ पाता और यह प्रित्वी की गती के साथ उसके साथ गूम नहीं पाता और पीछे छूट जाता है यानि प्रित्वी आगे निकल जाती है और जल पीछे छूट जाता है घूमने के दौर में जल में विपरीत गती पैदा होती है यानि इसमें विपरीत तरह का मोशन उत्पन्न होता है तथा वह पूर्व से पश्चिम की ओर धारा के रूप में प्रवाहित होने लगता है हमने देखा प्रित्वी की गूमने की दिशा जो है वह पश्चिम से पूर्व है लेकिन आप वेटर के आसपास की धाराये हैं जल धाराये वह इसी कारण के कारण उत्पन्न होती है और प्रित्वी की परिभ्रमण गती का प्रभाव सागरी जल धाराओं की दिशा पर भी पढ़ता है आपने देखा दिशा बदल गए तो गती का प्रभाव इन पर सरवादिक मात्रा मे पढ़ रहा है इनकी दिशाओं को बदलने में ये सक्षम है आपने ये देख लिया कि पृत्वी घूम रही है सागर का जल उसके साथ साथ पूरा उसका साथ नहीं दे पा रहा है और कुछ पीछे चूट जा रहा है इसके कारण इसमें विरोधा भास हो रहा है और वह जल देखते हैं यह है वायुदाब यानि हवा का दबाओ तो जहां पर वायुदाब ज्यादा होगा हवा का प्रेशर ज्यादा होगा वहां पर जल का तल नीचा होगा वहां पर पानी की जो सतह होगी उसको हवा का दबाओ नीचे दबा देगा और वहां की सतह नीचे हो कि स्वाभावी का किसी चीज पर प्रेशर डालेंगे तो वह नीचे दबेगी और जहां प्रेशर कम हुआ वहाँ पर उपर उठने का प्रयास करेगी तो आप देख लीजे कम वायुदाव वाले छेत्रों में जो जल का तल होता है वह उचा रहता है और समुद्र तल पर प्रत यह जल धाराये उत्पन्नू होती है यह भी जल में डिस्टर्बेंस पैदा करती है और डिस्टर्बेंस जब यह वायुदाव पैदा करता है तो जहां दबा दिया वहां तो गड़्धा बन गया यानि लहरे नीचे चली गई लेकिन कहीं यह जहां दबाव कम होता है उस निभा रहा है और यह जल धा रहा है उत्पन्न कर रहा है इसके बाद अगला नंबर आता है पवनों का यानि हवा का पवन जो होते हैं यह सागर के उपर से प्रवाईत होते हैं यानि तेजी से बहते हैं और जल को अपने साथ बहा कर ले जाते हैं ठीक वैसे ही जैसे आपने पीछे देखाता, बालू के कणों को हवा बहा कर ले जाती है, तो वैसे ही यहाँ पर पानी को अपने साथ बहा करिये, आगे ले जाते हैं, और वास्तों में विश्व की अधिकांश जल्धाराएं, इस्थाई पवनों का अनुसरण करती हैं, जो इस्थाई हवाएं हैं, इस् दूसरे तोर पे देखें, तो सबसे महतुपूर्ण यहाँ पे पवनों की भूमिका दिखाई दे रही है, और उसमें भी जो इस्थाई पवन है, जो अस्थाई हैं, उनकी बात नहीं, जो इस्थाई रूप से एक अही दिशा में बहने वाली हैं, जैसे इस डरली हो गई, तो उस तरह से उनकी दिशा निर्धारिद रहेगी, और उसी दिशा के अनुकूल जल धारायें आगे की ओर बढ़ती हैं, जैसे आप देख लीजे, व्यापारिक हवाओं के कारण भूमत दे रेखिये धारायें, पूर्वसे पश्चिम की ओर चलती हैं, जो ट्रेड विंड स्थान है, वह है वाश्पी करण और वर्षा का, वाश्पी करण और वर्षा एक दूसरे की रिवर्स अपोजिट प्रक्रिया है, जल भाब बनके आसमान में गया बादल बना, और बादल जो है, जब उनका भार जादा हो गया, तो उन्होंने पानी को नीचे गिरा दिया, और ये वर्षा हो गई, तो वाश्पी करण और वर्षा एक दूसरे से जुड़े हुए है, अब यहाँ पर जिन सागरों में वाश्पी करण जादा होता है, जिन समुद्रों में वाश्पी करण की क्रिया जादा होती है, उनका तल नीचे रहता है, स्वभाविक है पानी भ बढ़ जाएगी और नदियां जाकर समुद्र से ही मिलती है तो इस तरह से समुद्र के पानी में जहाँ वर्षा जादा होती है वहां व्रिद्धी हो जाएगी तो इससे कहीं पर उचाई और कहीं पर नीचा स्थान उत्पन्न होता है और उचे जल तल से नीचे जल तल की ओर अब देखा है जल जो है यानि कोई भी तरल चीज सिर्फ पानी ही नहीं वह आगे बढ़ने के लिए धाल खोजता है धलान से वह नीचे उतरने के कोशिश करता है यानि उचाई से नीचे की और बहने की उसकी प्रकृती होती है तो ठीक यही चीज यहां भी होती है जहां जल क वर्षा के कारण ही उत्पन्ड होती है अब जाते हैं जो बिशुवत रे mote खेत्र होते हैं वह वर्षा की मात्रा जादा होती है और मॉत-खारण यहां पर जल்धाराओं की उत्पत्ति होती है इसके बाद पांचमे नंभर पर देखते है घनत्व प्रवढटता को घनत्व का मतलब होता है सगंता अणुओं की जो संरशना है वह कितनी पास-पास है इस पर घनत में निर्भर करता है तो जिन सागरों में लवड़ता कम होती है जहां पर लवड़ता की मात्रा कम होती है उनका घनत्यों कम होता है इसका मतलब यह है कि जहां पर साल्ट की मात्रा जादा यानि लवड की मात्रा जादा होगी पानी में वहां पर डेंसिटी बढ़ जाएगी तो जहां लवडता कम होगी वहां घनत्व कम हो जाएगा और जिन सागरों में घनत्व जादा होता है जिन सागरों का घनत्व अधिक होता है वहाँ पे लवड़ता की मात्रा भी जादा होती है अब देखे जहां घनत्व जादा होगा जहां डेंसिटी की मात्रा जादा होगी वहाँ पर सागरी ये तल नीचा होगा यानि समुद्र का जो तल है वो नीचा होगा, धसा हुआ होगा जमीन का टुकड़ा नहीं है, बलकि समुद्र की लहरे हैं तो इनके संदर्ब में उन्य देख लीजे, यहाँ पर सागर का तल नीचा होता है जहां घनत्म ज़ादा होगा, वहां समुधरतल नीचे चले जाएगा और इस प्रकार निम्न घनत्म वाले छेत्रों में अधिक घनत्म वाले छेत्रों की ओर से सागरिये धाराएं चलने लगती है यानि जो सागरिये जल धाराएं हैं वो गतिमान हो जाती है इसके बाद भूमत दे रेखा और धुरूओं से चलने वाली धाराएं इसका अच्छा उदारण है भूमत दे रेखा और धुरूओं की ओर से जो चलती है जल धाराएं वो इसका एक्जामपल है यहाँ तक हमने घनतो प्रवर्टा को देखा घनतो की मात्रा पर इनका प्रवाह और इनकी उचाई निचाई निर्भर करती थी इसके बाद तापमान में अंतर को देख लीजे तापमान में अंतर ये किस प्रकार से काम करता है तो अधिक ताप के कारण जल गर्म होकर फैलता है कोई भी चीज गर्म की जाती है तो अब फैलने लगती है उसमें प्रसार होने लगता है उसके विपरी ठंडी कर दी जाती है तो वो सिकुड जाती है भले ही वो पानी ही क्यों न हो तो यहाँ जल जो है वो गर्म होकर फैलता है और फैल कर आगे बढ़ने लगता है जबकि कम ताप में जल ठंडा होकर सिकुडता है और इस कारण भूमत देरेखा से ध्रूओं की ओर जल धाराएं चलने लगती है भूमत देरेखा यानि गर्म छेत्र वहाँ पर जल फैला और जहां ध्रूओं मतलब ध्रूओं यह इलाका है पोलर रीजन है वहाँ ठंडी जल वाई होती है उसके कारण वहाँ जल सिकुड़ने लगता है उसमें अडू पास पास आने लगते है तो इसलिए यहाँ पर जो प् जब जल धाराओं के मार्ग में नुकीले इस्थलिये किनारे आ जाते हैं तो जल धाराएं दो भागों में बढ़ जाती है यानि जल धाराओं की जो इस्थती है वह दो भागों में विभाजित हो जाती है जैसे कि आप यहाँ उदारण के तोर पे देख सकते हैं दक्षणी अट्लांटिक जो विश्वत रेखी जलधारा है वो ब्राजील के संराग के पास टकरा कर दो भागों में बढ़ जाती है यानि इस टक्टान से ये टकरा कर दो हिस्सों में विभाजित हो जाती है तो यहाँ पे जो महाद वीपिये उभार है या नुकीले किनारे हैं उनसे भी जलधाराओं की दिशा में परिवर्तन हो सकता है यहाँ तक हमने जलधाराओं की दिशाओं पर प्रभाव उत्पन करने वाले कारकों को देखा अब धाराओं का जो प्रभाव होता है और उनका महत्व होता है उसके बारे में देख लिए इनका महत्व क्या है और इनका क्या असर पड़ता है यह सब कुछ यहां दिखाई देगा यहां point wise दिया हुआ है एक एक करके देखते हैं लेकिन उसका परिवर्तन हमारी भलाई के लिए ही होता है, पृत्वी के हित में ही होता है, ऐसा हम जानते हैं, तो यहां भी प्रकृति का ही संतुलन का ये प्रयास है, ये उश्मा को यानि गर्मी को संतुलित करने की कोशिश कर रही है, और कैसे धाराओं के निरंतर ठंडी छेतरों की ओर जा रही है, ठंडे छेतरों से जल धाराएं, गर्म छेतरों की ओर आ रही है, इससे तापमान में सामनेता स्थापित करने की कोशिश की जा रही है, इसके बाद दूसरे नंबर पर आप देख सकते हैं, गर्म धाराएं अपने साथ आद्र पौनों को भ ले आती गर्म धाराएं जो हैं उसमें वाश्पी करण की क्रिया होगी और वाश्प बनेगी तो आदरता वहां बढ़ेगी इस तरह से आदर पाउनों का निर्माण होता है और यही जो आदर पाउने होती है यही वर्षा कराती है आप जानते हैं उदारण के लिए उत्तर का भी अपना उपयोग है ठंडी जलधा रहा है अपने साथ प्लावी हिंशेल ले आती है जिने हम आइसबर्ग कहते हैं और यह जो प्लावी हिंशेल होते हैं यह ताजे पानी का बड़ा भंडार होते हैं जो जमी हुई द्रूओं की बर्फ होती है वही टूट टूट कर सम एक बटे नौ हिस्सा ही उपर दिखाई देता है यह बड़े खतरनाक होते हैं ताजे जलका स्रोथ होते हैं वह तो बाद की बात है लेकिन इनकी जो इस्तिती होती है वह बड़ी डेंजरस होती है एक बटे नौ हिस्सा जो है यही उपर तैरता हुआ दिखाई देता है और इनका जो असली भाग है, नीचे जो पूरा धड होता है, वो समुद्र के अंदर इस्तित होता है, यानि बाकी जो 8 बटे 9 हिस्सा है, वो समुद्र के अंदर ही होता है, तो इस तरह की इस्तिती में इनकी आकरिती का, इनके साइज का सही अंदाजा नहीं लगबाता, और जाते हैं हाला कि अब टेकनलाजी उतनी डेवलब हो गई है कि हम इनके चोड़ाई और लंबाई का सही पता लगा सकते हैं लेकिन फिर भी कभी-कभी अचानक आ जाते हैं और टाइटेनिक के साथ भी ऐसा ही हुआ था माना जाता था कि वो कभी डूब नहीं सकता लेकिन एक आ टाइटेनिक का उदारण भी प्रस्तुत हो गया लेब्राडोर जलधारा के कारण जो प्लावी हिमशय लाया था उससे टकराकर टाइटेनिक जहाज ध्वस्त हो गया था ये एक सची घटना है और बड़ी ही दुखत घटना थी जितने भी आत्री थे उसमें से बहुत कम ही बचवाय थे और आज भी टाइटेनिक का मलबा हमें पूरी संपूर अवस्ता में नहीं मिल पाया है तो इस तरह से हम देखते हैं अब इसके बाद आगे चलिए जो सागरी जलधाराएं होती है वह समुद्र में विशाल महामार्क के तरह काम करती है यानि एक हाइवे बना बन जाती है जिस पर समुद्री जल्यान सामानिता अनुसरण करते हैं यानि जल्यान जो होते हैं पानी के जहाज वो इनहीं धाराओं की दिशा का अनुसरण करते हैं और इनहीं के सहारे एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचते हैं गर्म जल्धाराओं के कारण ही ध्र यहाँ पर लेब्राडोर की जल्धारा और गल्फ स्ट्रीम के मिलन की बात आपने सुनी होगी गल्फ स्ट्रीम क्या होती है वो गर्म होती है क्योंकि वो विश्वत रेखा की वर से चलती है और जो लेब्राडोर की जल्धारा होती है वो ठंडी जल्धारा है इन दोनों का जहां मेल होता है वहाँ पर मत्सेयन के लिए अनकूल परिस्थितियां पाई जाती है और वे जो बंदरगाह है वो वर्ष भर खुले रहते हैं इस तरह की स्थितियां और जगा भी उत्पन्न होती है यहां देखिए उत्तर विश्वत्रे की जल्धारा ये किस प्रकार की है ये गर्म है क्यूरोशिवो जल्धारा है ये जापान की काली धारा कहीं जाती है ये भी गर्म है इसके बाद उत्तरी प्रशांत प्रवा है ये गर्म होता है ये भी गर्म जल्धारा है अलास्का की जलधारा है ये भी गर्म जलधारा है सुशीमा की जलधारा है ये भी गर्म है इसके बाद क्यूराइन जलधारा है ये ठंडी होती है कैलिफोर्निया की जलधारा ये भी ठंडी होती है जो दुरूओं की ओर से आ रही है वो ठंडी रहेंगी फिर दक्षिड विश्वत रेखी जलधारा ये गर्म होती है इसके नाम से सपष्ठ विश्वत रेखा शब्द जुड़ा तो इसका मतलब है कि इसका तापमान बढ़ जाएगा ये गर्म ही होगी इसके बाद नू साउथ वेल्स की जलधारा जैसे पूर्वी आस्ट्रेलिया धारा भी कहते हैं ये भी गर्म होती है हमबोल्ड तथा पेरूवियन जलधारा ये जो है ये ठंडी होती है अंटार कटिका का प्रवा ये भी ठंडा होता है इसी तरह से प्रती विश्वत रेखिये जो जल धारा है ये गर्म होती है L-نीनो धारा ये भी गर्म होती है और ओको तस्क की धारा ये ठंडी होती है यहाँ पर कुछ जल्धाराओं की उपस्तिती दर्ज की गई और उनके नाम के साथ साथ उनकी प्रकृती को भी दर्शाया गया कि वे गर्म है या ठंडी इसके बाद सारिणी अभी यही समाप्त नहीं हुई है कुछ और जल्धाराओं के नाम आप देख लीजे गर्म और ठंडी जल्धारा पे अच्छे खासे प्रश्न बनते हैं इसी क्रम में उत्तरी विश्वत रेखी जो जल्धारा है वह गर्म होती है आप देख सकते है इसके बाद दक्षडी विश्वत रेखी जल्धारा यह भी गर्म होती है फ्लोरिडा की जल्धारा यह भी गर्म होती है गल्फ स्ट्रीम या खाडी की धारा इसको कहते है यह भी थंडी होती है, इर्मिंगर की धारा है, यह भी थंडी होती है, इनकी प्रकृती को याद रखिये, इसी क्रम में आगे चलते हैं, कनारी की धारा को देख लेते हैं, तो कनारी की धारा थंडी होती है, ब्राजील की धारा, यानि जल धारा की बात हो रही है, वो गर्म होती है, बेंगुला की धारा ये ठंडी होती है, इसके बाद अंटार कटिका का प्रवा ये भी ठंडा होता है, प्रति विश्वत रेखी जल धारा ये गर्म होती है, रेनेल जल धारा ये ठंडी होती है, Falkland की जलदभारा ये ठंडी होती है और Antiles या Antilies की जो धारा होती है ये गर्म होती है जो गर्म जलदभारा हैं वो विश्वत रेखा की और से चल रही है और जो ठंडी है वो प्राया धुरुओं की और से चलती है यानि पोल्स की और से आती है इसके बाद आगे चलते हैं यहाँ पर कुछ और जल धारा है यह सारडी जो है इसमें चार और जल धाराओं का जिक्र है जिसमें की दक्षट विश्वत रेखी जल धारा है इसकी जो प्रकृती होती है यह गर्म होती है और इस्थाई होती है और इसी तरह से मोजांपिक धारा है या भी गर्म और स्थाई जल धारा है अगुल हास की जल धारा है या भी गर्म और स्थाई जल धारा है पश्चिमी आश्ट्रिलियाई जो धारा होती है वो अभी स्थाई दो होती है लेकिन इसकी प्रकृती कैसी होती है या ठंडी होती है या ठंडी जलधारा है ये याद रखना है इसके बाद ग्रिश्म कालीन जो मांसूनी प्रवा होता है या गर्म प्रवित्तिका होता है लेकिन या स्थाई नहीं होता है या परिवर्तन शील होता है बदलता रहता है शीत कालीन मांसूनी प्रवा ये भी परिवर्तन शील होता ह और चुकि ये शीत कालीन है इसलिए ठंडा होता है सोमाली की जलधारा ये ठंडी होती है और दक्षडी इंद महासागरी ये जो धारा होती है ये भी ठंडी होती है इस तरह से हमने कुछ प्रमुख जलधाराओं को देखा और उनकी प्रकृतियों का अध्यान किया जो कि महासागर में उत्पन्न होती है और इन्हें उत्पन्न करने वाले विविन्न कारकों को भी देखा पृत्वी का गूर्डन और कुछ जलवायू से सम्मंदित कारक यहांपर कारे करते हैं इन सब को देखने के वसाथ ही यह अध्याय यही समापत होता है और अगले अध्याय में हम देखेंगे सागरीय जल में तापमान और लवणता का क्या असर पड़ता है और महासागरीय निछेप कैसे होते हैं प्रवाल भित्यां कैसे बनती हैं और उन्हें वर्तमान में कौन-कौन से संकट है यह सब कुछ हम यहाँ पर डीटेल में डिसकस करेंगे तब तक के लिए नमस्कार